नमस्कार बच्चों, मैं डॉक्टर अलका बागला, सह आचार्य संस्कृत, राजकीय महाविद्यालय झालावाड़। बच्चों, आज के वीडियो में मैं आपको वेदांत सार, जो एम ए प्रीवियस के सिलेबस में दर्शन पेपर थर्ड में चलता है, मैं वेदांत सार में बच्चों आज आपको अनुबंध चतुष्टय के बारे में बताने जा रही हूँ कि वेद अनुबंध चतुष्टय क्या होता है। बच्चों, किसी भी ग्रंथ का पठन प्रारंभ करते समय पाठक के मन में इन प्रश्नों का उठना स्वाभाविक है कि कोई सा भी ग्रंथ हो, उसको पढ़ने का अधिकारी कौन होता है, इसमें कौन सा विषय निबद्ध है, इसमें लिखित विषय तथा पुस्तक का क्या संबंध है तथा इसे पढ़ने का क्या उद्देश्य है, क्या प्रयोजन है। यह चार अनुबंध चतुष्टय के नाम से जाने जाते हैं। तो बच्चों, आज के वीडियो में अनुबंध चतुष्टय क्या होता है इसके बारे में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अनुबंध चतुष्टय का संक्षेप में अर्थ है कि पुस्तक को पढ़ने का अधिकारी, उसका विषय, लिखित विषय का पुस्तक से संबंध तथा पढ़ने का प्रयोजन, इन चार प्रश्नों का ज्ञान या उत्तर ही अनुबंध चतुष्टय है। तो अनुबंध चतुष्टय में अधिकारी, विषय, संबंध व प्रयोजन पथ व्याख्या हम अलग-अलग आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं कि अधिकारी क्या होता है। वेदांत सार के अनुसार अधिकारी अधिकारी तु विधिवत अधीत वेद वेदांग, अर्थात जिसने विधिवत वेद विद्याओं का अध्ययन किया हो, काम्य कर्म व निषिद्ध कर्मों का त्याग किया हो, नित्य नैमित्तिक प्रायश्चित व उपासना द्वारा जिसका अंतःकरण संपूर्ण पापों से सर्वथा मुक्त व नितांत निर्मल हो गया हो तथा साधन चतुष्टय से संपन्न हो, वही अधिकारी है। अर्थात वही इस ग्रंथ अर्थात वेदांत सार को पढ़ने का अधिकारी होता है। अधिकारी को स्पष्ट करने के लिए जो अपेक्षित गुण हैं, उनका संक्षिप्त वर्णन इस प्रकार से किया जा सकता है कि जो अधिकारी होता है, अर्थात अधिकारी कौन है जिसने अपने काम्य कर्म काम्य कर्म अर्थात स्वर्ग प्राप्ति आदि की कामनाओं से किए जाने वाले जो ज्योतिषोम यज्ञ आदि होते हैं, वह काम्य कर्मों के अंतर्गत परिगणित है। तो उन काम्य कर्मों को वह अपने अंतःकरण से निकालकर जब उसका अंतःकरण निर्मल हो जाता है, स्वच्छ हो जाता है, अर्थात काम्य कर्मों से रहित हो जाता है तो वह व्यक्ति इस वेदांत सार को पढ़ने का अधिकारी माना जाता है। दूसरे आपके निषिद्ध कर्म। बच्चों, निषिद्ध कर्म क्या है? नरक जैसी अनिष्ट वस्तुओं को प्राप्त कराने वाले जो ब्रह्म हत्या आदि जो कार्य है, वह निषिद्ध कर्मों के अंतर्गत आते हैं। तो काम्य कर्म, निषिद्ध कर्म और नित्य कर्म जिनके करने से पुण्य न हो। नित्य कर्म क्या होते हैं बच्चों? कि जिनके करने से पुण्य न हो, किंतु न करने से हानि भी न हो, वह नित्य कर्म होते हैं, जैसे संध्या, वंदन आदि, ये नित्य कर्म है। चौथे आपके नैमित्तिक कर्म, अर्थात जो किसी निमित्त से किए जाते हैं, किसी कारण से किए जाते हैं कि पुत्र उत्पत्ति के अवसर पर किए जाने वाले कर्म, जात कर्म आदि नैमित्तिक कर्म है। तो बच्चों, ये जो काम्य कर्म, निषिद्ध कर्म, नित्य कर्म, नैमित्तिक कर्म, पांचवा है प्रायश्चित कर्म, अर्थात शास्त्रों में वर्णित कर्म न करने से तथा निषिद्ध कर्मों को करने से जो पाप उत्पन्न होता है, उसके निवारण के लिए किए जाने वाले कर्म प्रायश्चित कर्म है। चांद्रायण आदि व्रत इसमें आते हैं। छठे आपका है उपासना कर्म। सगुण ब्रह्म के विषय में मनोवृत्ति को स्थिर करने हेतु किए जाने वाले कर्म उपासना कर्म कहे जाते हैं। इनका वर्णन नारद भक्ति, सूर्य आदि भक्ति सूत्र में विस्तार के साथ इनका वर्णन किया गया है। अतः इनमें नित्य, नैमित्तिक, प्रायश्चित, उपासना कर्म आदि कर्मों के द्वारा जब चित्त की शुद्धि हो जाती है और चित्त की शुद्धि के साथ साथ गौण रूप से पितृलोक तथा सत्यलोक की प्राप्ति भी होती है, ऐसा माना जाता है और श्रुति वचन भी इसका प्रमाण है कि जब इन कर्मों से आपका चित्त स्वच्छ हो जाता है, निर्मल हो जाता है, तो वह इस ग्रंथ को, इस वेदांत सार को पढ़ने का अधिकारी हो जाता है। बच्चों, साधन चतुष्टय संपन्न अर्थात नित्य अनित्य वस्तु विवेक, हा मूत्रार्थ फल भोग विराग समाधि षटक संपत्ति मुमुक्षुत्वादि, इसके अनुसार अधिकारी को नित्य वस्तु केवल ब्रह्म ही है, वह उसके अतिरिक्त संपूर्ण जगत अनित्य है, ऐसा ज्ञान होना यह लोक के षट चंदनादि विषयों के भोग व परलोक के अमृत आदि विषयों के भोग कर्मजन्य होने से अनित्य है, ऐसा ज्ञान प्राप्त करके इन इहलौकिक यह।